नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का shikshapravah में। दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर के आई हूँ क्लास टेंथ के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए। और बेटा इस वीडियो में आप लोग पढ़ेंगे आपकी UNIT-4 भारतीय लोक कलाएँ। ठीक है बेटा, लोक कला क्या होता है सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो भारत की अनेक जातियों व जनजातियों में पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही पारंपरिक लोक कलाओं को पारंपरिक कलाओं को लोक कला कहते हैं। तो क्या होता है बेटा, आप लोगों ने देखा होगा कि आपके घर में जैसे देवउठान एकादशी होती है या भाई दूज राखी होती है तो मम्मी कुछ ऐसे ड्राइंग कर रही होती हैं दहलीज पे या फिर दीवारों पर, ठीक है। तो डमरू के जैसी कुछ आकृतियाँ बना रही होती हैं, चंदा सूरज बना रही होती हैं, पेड़ बना रही होती हैं, पैर बना रही होती हैं। तो ये क्या है कि इस तरह की जो कलाएँ हैं वो हमारे पूर्वज हमसे पहले बनाते आ रहे हैं और उसके बाद पीढ़ी दर पीढ़ी फिर हम उसको बना रहे हैं। और इसी तरह की कलाएँ जो कहलाती हैं वो लोक कला कहलाती हैं। और आधुनिक काल में लोक कला बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय हो गई है, जैसे कि मधुबनी लोक कली है, लोक कला है या फिर वर्ली कला है। तो आपके सिलेबस में दो कला हैं, मधुबनी और वर्ली, जिनको हम आगे पढ़ेंगे। तो एक दूसरे तरीके से अगर हम लोक कला को देखें तो स्थानीय समुदाय की समग्र कलात्मक गतिविधि जो कि आमतौर पर ग्रामीण एरिया में होती है, रचनात्मकता के अलावा उसको लोक कला कहा जाता है। इसमें क्या-क्या होता है तो संगीत होता है, नृत्य होता है, किंवदंतियाँ यानी कि सुनी सुनाई कहानियाँ, परियों की कहानियाँ, लोक कविता, लोक रीति रिवाजों के पूरे कलात्मक पक्ष भी शामिल होते हैं। ये सभी घटनाएँ एक दूसरे के साथ और गांव के जीवन से जुड़ी हुई होती हैं और लोक संस्कृति का निर्माण करती हैं। ठीक है बेटा, ये पढ़ा आपने लोक कलाओं को। इसके बाद हम पढ़ेंगे मधुबनी कला। तो बेटा आपको अभी आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा मधुबनी। तो मधुबनी क्या है? भारत की समृद्ध कला परंपराओं में लोक कलाओं का गहरा रंग है, जैसा कि आप लोग ने जान लिया। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक कल जो लोक कला है उसकी एक बेल, जिसको यहाँ पर एक आ, मतलब अलंकारिक रूप में अमरबेल बोला हुआ है, अमरबेल की तरह फैली हुई हैं। तो इस बार हम पढ़ने वाले हैं मधुबनी कला के बारे में। तो मधुबनी जो लोक कला है वो बिहार में मधुबनी एक जगह है जहाँ से संबंधित है। मधुबन का अर्थ होता है शहद का वन और यह स्थान राधा कृष्ण की मधुर लीलाओं के लिए प्रसिद्ध है। मधुबनी की लोक कला में भी श्री कृष्ण की लीलाओं को चित्रित किया गया है। यह कला आम और केलों के झुरमुट में कच्ची झोपड़ियों से घिरे हरे भरे तालाब वाले इस गांव में पुश्तों पुरानी है। कौन से गांव में? मधुबनी गांव में। और मधुबन के आसपास पूरे मिथिला इलाके में ये वाली जो कला है यानी मधुबनी जो कला है वो फैली हुई है। विद्यापति की मैथिली कविताओं के रचना स्थल इस इलाके में आज के टाइम पे मुजफ्फरपुर, मधुबनी, दरभंगा और सहरसा जिले में आते हैं। इसके अलावा बेटा मधुबनी की कलाकृतियाँ तैयार करने के लिए हाथ से बने कागज को गोबर से लीप कर उसके ऊपर वनस्पतिक रंगों से पौराणिक गाथाओं को चित्रों के रूप में उतारा जाता है। अब वनस्पतिक रंग क्या होते हैं बेटा? जो फूल पत्तियों या फिर हरे रंगों से, मतलब सॉरी हरे पेड़ पौधों से यानी पत्तियों से, फूलों से प्राप्त किए जाते हैं, उनको वनस्पति रंग बोलते हैं। और पौराणिक गाथा क्या होती हैं? मतलब ऐसी पुरानी कथाएं जो कि हमारे धर्म ग्रंथों पर आधारित हों, उनको हम पौराणिक गाथा बोल देते हैं। तो कलाकार अपने चित्रों के लिए रंग जो था वो स्वयं तैयार करते हैं और बांस की तिलियों में रुई लपेटकर अनेक आकारों की तुलिकाओं को भी स्वयं ही तैयार करते हैं। इन कलाकृतियों में गुलाबी, पीला, नीला, सिंदूरी, हरा रंगों का प्रयोग मुख्यतः किया जाता है। और काला रंग कैसे प्राप्त करते हैं? तो ज्वार एक फसल होती है बेटा, ज्वार को जला करके लोग काला रंग प्राप्त करते हैं या फिर दिए गए कालिक को गोबर के साथ मिलाकर तैयार करते हैं। पीला रंग हल्दी और चूने को बरगद की पत्तियों के दूध में मिलाकर तैयार किया जाता है। पलास या टेशु के फूल से नारंगी, कुसुम के फूलों से लाल और बेल की पत्तियों से हरा रंग बनाया जाता है। रंगों को स्थायी और चमकदार बनाने के लिए उन्हें बकरी के दूध में घोला जाता है। मानव और देवी देवताओं के चित्रण के साथ साथ पशु पक्षी, पेड़ पौधे और ज्यामितीय आकारों को भी मधुबनी की कला में महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। ये आकार भी पारंपरिक तरीकों से बनाए जाते हैं। तोते, कछुए, मछलियाँ, सूरज और चांद मधुबनी के लोकप्रिय विषय हैं, यानी कि इन विषयों पर बहुत ही ज़्यादा मधुबनी चित्र बने हैं। हाथी, घोड़े, शेर, बांस, कमल, फूल, लताएं स्वास्तिक धन धान्य की समृद्धि के लिए शुभ मानकर चित्रित किए जाते हैं। कागज पर बनी कलाकृतियों के पीछे महीन कपड़ा लगाकर इन्हें पारिवारिक धरोहर के रूप में सहेज कर यानी कि संभाल कर रखा जाता है। यही कारण है कि हर परिवार में मधुबनी कलाकृतियों के आकार, रंग संयोजन और विषय वस्तु में भिन्नता दिखाई पड़ती है। यह भिन्नता ही उस परिवार की विशेषता समझी जाती है।
पारंपरिक रूप से विशेष अवसरों पर घर पर बनाई जाने वाली यह कला आज विश्व के बाजारों में लोकप्रिय हो चली है। हालाँकि इसके कलाकार आज भी अत्यंत सादगीपूर्ण जीवन ही बिता रहे हैं। दीवार और कागज़ के साथ यह कला मिट्टी के पात्रों यानी मिट्टी के बर्तनों, पंखों और विवाह के अवसर पर प्रयुक्त होने वाले थाल और थालियों पर भी की जा रही है। आज मधुबनी कलाकृतियाँ कला दीर्घाओं, संग्रहालयों और हस्तकला की दुकानों के साथ साथ विश्व जाल पर यानी कि विश्व PAINTING स्थल जहाँ पर बहुत सारी PAINTING सेल होती हैं वहाँ पर खरीदी जा सकती हैं। तो बेटा ये आप लोगों ने पढ़ा मधुबनी कला को। और दूसरी कला जो आपके सिलेबस में है वो है वर्ली। अब मधुबनी कला कहाँ की? बिहार के मधुबन की बहुत ही ज़्यादा फेमस है, जो आगे मुजफ्फरनगर तक बढ़ गई है। दूसरी कला है आपकी वर्ली, जो कि महाराष्ट्र की लोक कला है। अब हम जान लेते हैं थोड़ा सा वर्ली के बारे में। तो दोस्तों वर्ली शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि अगर आप shikshapravah पर पहली बार आए हैं या आपने अभी तक shikshapravah को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा सबसे पहले shikshapravah को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए आपके model test paper, sample paper, practice paper, इन सबको देखने के लिए और CBSE अपडेट्स को जानने के लिए shikshapravah के साथ आप बने रहें। बेल आइकन को भी बच्चे प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच जाए। वीडियो बेटा अगर आपको अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। तो हम पढ़ रहे थे वर्ली। तो बेटा वर्ली देखो यहाँ पर जो चित्र दिख रहा है ना, ये डमरू नुमा आकृति जो आपको दिख रही है, नाचते गाते लोग, ये वर्ली कला है, जिसके लिए हम बेस हम अधिकतर ब्लैक कलर का या फिर डार्क, अ, गेरू रंग का, गेरू रंग ये जो आपको लिखा दिख रहा है ना रेड से कलर में, इसी को हम गेरू बोलते हैं, गेरू रंग में बना होता है। तो महाराष्ट्र के थाने जिले में वर्ली जाति, अ, वर्ली जाति के आदिवासियों का निवास है। इस आदिवासी जाति की कला को ही वर्ली लोक कला के नाम से जाना जाता है। मतलब एक समुदाय ही है, आदिवासी जाति ही है वर्ली, और उन्हीं, अ, जाति के लोगों के द्वारा जो कला बनाई जाती है उसको वर्ली कला कहते हैं। और यह जनजाति महाराष्ट्र के दक्षिण से गुजरात की सीमा तक फैली हुई है। वर्ली लोक कला कितनी पुरानी है यह कहना कठिन है। कला में कहानियों को चित्रित किया गया है। इसका अनुमान होता है कि इसका प्रारंभ लिखने पढ़ने की कला से भी पहले ही हो चुका था, लेकिन पुरातत्ववेत्ताओं का विश्वास है कि यह कला 10वीं शताब्दी में बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गई। इस क्षेत्र पर हिंदू, मुस्लिम, पुर्तगाली और अंग्रेजी शासकों ने राज्य किया और सभी ने इसको लगभग प्रोत्साहित किया। सत्रहवें दशक में यानी कि सत्रह सौ ईस्वी, अ, सत्रहवें दशक में इसकी लोकप्रियता का एक नया युग जो है प्रारंभ हुआ, यानी कि 1700 के दौरान इसको एक नया युग इसका प्रारंभ हुआ 1700 ईस्वी के दौरान, जब इसको बाजार में लाया गया। वर्ली कलाकृतियाँ विवाह के समय पे विशेष रूप से बनाई जाती हैं। इन्हें शुभ माना जाता है और इनके बिना विवाह को अधूरा समझा जाता था। प्रकृति की प्रेमी यह जनजाति, यानी कि वर्ली जनजाति जो है वो प्रकृति से प्रेम करती है। अपनी प्रकृति प्रेम वर्ली कला में गहराई से चित्रित करते हैं। त्रिकोण आकृतियों में ढले आदमी और जानवर, रेखाओं में चित्रित हाथ व पाँव, ज्यामिति यानी कि आपका जो रेखा गणित में मतलब जो ज्योमेट्रिकल फिगर्स होते हैं, आकृतियाँ होते हैं, जैसे वर्ग हो गया, है ना, त्रिभुज हो गया, आयत हो गया, उन सब की बात हो रही है। तो बिंदु और रेखाओं से बने इन चित्रों में महिलाएँ घर के, घर में मिट्टी की दीवारों पर बनाती थीं। एक विशेषता इस कला में यह होती है कि इसमें सीधी रेखा आपको कहीं भी नजर नहीं आएगी। बिंदु से बिंदु को जोड़कर रेखा खींची जाती है और इन्हीं के सहारे आदमी, प्राणी और पेड़ पौधे और बहुत सारी गतिविधियों को प्रदर्शित किया जाता है। विवाह, पुरुष, स्त्री, बच्चे, पेड़ पौधे, पशु पक्षी और खेत, यही विशेष रूप से इस कलाकृति के मुख्य विषय होते हैं। सामाजिक गतिविधियों को गोबर मिट्टी से लेपी हुई सतह पर चावल के आटे के पानी में मिलाकर बनाए गए घोल से रंगा जाता है। सामाजिक अवसरों के अतिरिक्त दिवाली, होली के उत्सवों पर घर की बाहरी दीवारों पर चौक बनाए जाते हैं। यह सारे त्यौहार खेतों में कटाई के समय आते हैं, इसलिए इस समय की कला में भी ताजे चावल का आटा इस्तेमाल किया जाता है। रंगने का काम अभी भी पौधों की छोटी-छोटी सी तिलियों से ही किया जाता है। चित्रों में अच्छा खासा अंतर होता है। एक एक चित्र अलग-अलग कई घटनाओं को एक साथ दिखाता है। वर्ली जाति में माश नामक व्यक्ति ने इस कला को व्यवहारिक रूप दिया, यानी कि फेमस वर्ली आर्टिस्ट मास थे। उन्होंने वर्ली लोक कला को महाराष्ट्र से बाहर ले जाने की हिम्मत दिखाई और इस कला में अनेक प्रयोग किए। उन्होंने लोक कलाओं के साथ साथ पौराणिक कथाओं को भी वर्ली शैली में चित्रित किया, जैसे वसुदेव, धरती माता और पांडु राजा के जीवन काल को भी वर्ली शैली में चित्रित किया। उन्होंने वर्ली में आधुनिकता का समावेश किया। मिट्टी और गोंद के मिश्रण के साथ अपना काम ज़्यादा टिकाऊ बनाने के लिए उन्होंने ब्रश और औद्योगिक गोंद का प्रयोग किया। इस प्रयोग से वर्ली कृतियों को नए आयाम मिले और उनकी अंतर्राष्ट्रीय लोकप्रियता बढ़ने के साथ ही वर्ली जनजाति के लोगों में भी आर्थिक सुधार होने लगा।
आजकल मार्श के अतिरिक्त शिवराम गोजरे और शरद वलघानी जैसे कलाकार भी इस दिशा में कार्य कर रहे हैं। ये लोग कागज़ और कैनवास पर पोस्टर रंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। वर्ली आकृतियों की यात्रा घर की गोबर मिट्टी की सतह वाली दीवारों से शुरू होकर आज की तिथि में कैनवास तक आ पहुँची है। यहाँ तक कि आप देखो तो बहुत सारे कपड़ों पर भी आपको वर्ली डिज़ाइन मिल जाएगा, जैसे कि लेडीज़ की साड़ीज़ पर, यहाँ तक कि घर की चादरों पर भी आपको वर्ली PAINTING दिख जाएगी। हो ना हो आपके स्कूल में भी कहीं ना कहीं वर्ली ड्राइंग ज़रूर बन रही होगी। इसी से हम वर्ली कला कितनी ज़्यादा ऐसे फेमस हो चुकी है उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो बेटा लोक कलाओं के बारे में सबसे पहले आपने इस वीडियो में लोक कला को पढ़ा, उसके बाद जो दो लोक कला है मधुबनी जो कि बिहार से संबंधित है और दूसरी जो कि महाराष्ट्र से संबंधित है वर्ली लोक कला, इसको पढ़ा। आशा करती हूँ बेटा ये चैप्टर आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो बेटा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए बने रहें shikshapravah के साथ।